Welcome. Amar sir के क्लास में आप सबों का स्वागत है। ये Work and Wages का क्लास है, ये पहला क्लास है। आज तक मैंने time and work के साथ ही work and wages को कराया है, सेपरेट नहीं कराया। आज मेरा इरादा हुआ कि क्यों नहीं सारे क्वेश्चंस work and wages के हों, और इस तरह से ये पहला वीडियो एपिसोड है जो कि time and work का ही सहोदर भाई है, work and wages. इसका concept, इस पर बात करते हुए मैं इसके इजी क्वेश्चन से लेकर के टफ क्वेश्चन तक सब कुछ कराने जा रहा हूँ। ये अकेला सिंगल वीडियो आपको पूरे चैप्टर पर कमांड दिला देगा। इंग्लिश हिंदी दोनों में है, आपको बहुत मजा आएगा, तैयार हो जाइए। ऐप amar sir maths दिखता है, इस पर 50 प्लस 20% का ऑफ चल रहा है सारे ही कोर्सेज पर। ऐप पर पेड कोर्सेज में जो जुड़ना चाहते हैं उनके लिए सुनहरा अवसर है। इसके अलावा इसमें जो बैचेज हैं वो प्राइम सब्सक्रिप्शन और फाउंडेशन बैच, बाकी आप उसमें विजिट कर लें। लेकिन यूट्यूब पर जो मेरे क्लासेस हैं वो भी सफिशिएंट हैं और आपको पास कराएंगे, किसी पेड की कोर्स की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन की। लेकिन concept पर पहले बात करता हूँ। Work and wages का concept क्या है? तो जो जितना काम करेगा उसको उतना ज़्यादा वेज मिलेगा। Work and wages are proportional. लेकिन हम अक्सर देखते हैं कि काम करने का रेट दिया रहता है, जैसे 10 डेज में कोई काम कर सकता है और दूसरा व्यक्ति 15 डेज में कर सकता है। ये डेज नहीं है, 10 दिन में 100 खिलौना तो 20 दिन में 200 खिलौना बनेंगे, ये नहीं है, ये रेट है। रेट है मतलब Work को कांस्टेंट कर दें। जैसे 10 दिन में कोई काम करेगा और 15 दिन में काम करेगा, तो ऐसा नहीं है कि 15 दिन वाला ज़्यादा काम करेगा, नहीं। अगर हम टाइम को कांस्टेंट कर दें तो 1/10 Work होगा और 1/15 Work होगा, यानी इन्वर्स होगा, यानी रेसिप्रोकल होगा। मूल बात यह है कि Work के रेशियो में Wages मिलते हैं। सारे क्वेश्चंस में आपको ये देखना है कि किसने कितना काम किया और सारे काम का वैल्यू इतना है, यानी टोटल मजदूरी इतनी है, तो फिर उसने जितना काम किया ए ने, उसे कितना मिलेगा, बी को कितना मिलेगा, सी को कितना मिलेगा। समझ गए? तो चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन की। क्वेश्चन दर क्वेश्चन हम लोग आगे बढ़ते जाएंगे और concept आपके दिमाग में बैठता जाएगा।
पहला सवाल आपके सामने है, देखिए, A can do 1/4 of a work in 3 days and B can do 1/6 of the work in 4 days. ठीक है, then how much will A get if both work together and are paid rupees 180 in all? कैसे बनाना चाहेंगे? कई तरीके से बना सकते हैं। सबसे पहली बात है कि उसका रेट क्या है। ये जो है 1/4 Work 3 डेज में कर सकता है, एक दिन में कितना काम किया और बी ने एक दिन में कितना काम किया, Work के रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट होगा। बोलिए होगा कि नहीं? लेकिन दूसरा तरीका कि हम ये बात करेंगे कि पूरा काम वो कितने दिन में कर सकता है ए, और पूरा काम बी कर सकता है कितने दिन में। दो तरीके से। फर्स्ट हम बोल सकते हैं ए जो है वो, वो थ्री डेज में, थ्री डेज में 1/4 Work कर सकता है, ये लिखा ना। तो 1 डे में ये कितना काम करेगा, 1/12 Work करेगा, जल्दी बताइए। और बी उसी तरह से 1/6 Work कर सकता है 4 डेज में, 4 डेज में ये 1/6 Work कर सकता है, तो 1 डे में ये कितना Work करेगा, 1/24 Work. समान समय में जो काम का रेशियो होगा वही उनकी मजदूरी का रेशियो होगा। यानी कि ये फर्स्ट मेथड हम लोग बात करने जा रहे हैं, ठीक है। फर्स्ट मेथड हम लोग बात करने जा रहे हैं ए और बी। जरा गौर कीजिए, ए का 1/12 Work है और बी का 1/24 Work है। Work समान समय में, यानी कहने का मतलब ये हुआ कि टू इज टू वन, यानी टोटल हुआ 3। टोटल अगर मजदूरी 3 रुपीज है तो टू इज टू वन है, और टोटल मजदूरी कितनी है, रुपीज 180। ये समझिए, ये दिया हुआ है कि समान समय में बी जब 2 खिलौना बनाता है, ए जब 2 खिलौना बनाता है तो बी 1 खिलौना बनाता है, तो टोटल 3। 3 के लिए जो मजदूरी मिलेगी टू इज टू वन के रेशियो में होगा। पूछा किसका है? पूछा है ए को कितना मिलेगा, रुपीज 120 मिलेगा कि नहीं बताइए।
इसके अलावे आप इसको दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं। समझाना मेरा मकसद है, इसलिए मैं चाहता हूं कि आपको एक्सप्लेन करूं। सेकंड मेथड, ए और बी 1/4 Work 3 डेज में, तो 3 इंटू 4 डेज और 6 इंटू 4 डेज, जल्दी बताइए, 1/4 है ना, 4 इंटू डेज, यानी कि 1:2। ये रेट हुआ, रेट रेट हुआ टाइम का, मतलब 12 डेज में पूरा Work और 24 डेज में पूरा Work, तो जो Work का रेशियो होगा समान समय में वो होगा 2:1, यानी कि 3, और यही मजदूरी भी होगी, उसका भी रेशियो होगा। ये रेट्स है। अगर ये 1 डे में करेगा तो 2 डेज लगेगा, ये 2 डेज में करेगा, सोचिए इसका 2 गुना समय लग रहा है तो हाफ Work कर रहा है, हाफ Work कर रहा है। रेट दिया हुआ है in terms of time, 1 day 2 days, तो Work जबकि टाइम कांस्टेंट हो, समान समय में ए 2 खिलौना तो बी 1 खिलौना, तो टोटल 3, 3 का मतलब है रुपीज 180, तो ये 2 का मतलब क्या है रुपीज 120। बोलिए होगा ना? कौन सा मेथड आपको अच्छा लगा बताइए। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे सेकंड क्वेश्चन की ओर, एक बार देख लीजिए पूरा, ठीक है, क्लियर। अगला सवाल question number 2, A sum of money is sufficient to pay A's wage for 21 days or B's wage for 28 days. कोई पैसा है, उस पैसे से 21 दिनों का पेमेंट कर सकते हैं ए के लिए, जबकि बी का 28 दिनों का पेमेंट कर सकते हैं। इसका मतलब बी का रेट कम है ना काम करने का, क्योंकि जो जितना काम करेगा उसके मुताबिक पैसा मिलेगा। हम लोग क्या करते हैं, 21 और 28 का रेशियो ले लेते हैं, एलसीएम ले लेते हैं। देखिए हम लोग क्या करते हैं, टोटल Work, टोटल Work को पहले डिफाइन करते हैं, is equal to 7 into 3 into 4, ऐसा मानते हैं 84 यूनिट्स। ये कहां से आया पहले मुझे ये बताइए। ये आया LCM of 21 and 28। LCM क्यों लेते हैं ये बात भी आपको समझ में आएगी। अब ए, ए जो है ये 21 डेज में पूरा Work कर सकता है, डेज पर Work. अब आप मुझे बताइए पूरा काम, पूरा काम तो 85, 4 यूनिट्स का है, यानी 4 यूनिट्स पर डे। जल्दी बताइए, 4 यूनिट्स पर डे। और बी के बारे में अगर हम बात करें तो ये 28 डेज में पूरा Work कर सकता है, डेज पर Work. इसका मतलब 3 यूनिट्स पर डे। अब समान समय में काम का जो रेशियो होगा वही मजदूरी का रेशियो होगा। क्लियर? अब इसमें एक सवाल ये है, देखिए जरा, इसका 4 यूनिट्स पर डे, इसका 3 यूनिट्स Work पर डे। हम लोग टोटल Work को हमने 84 यूनिट्स डिफाइन किया हुआ है। अब बताइए दोनों मिल करके काम करेंगे, दोनों मिल करके काम करेंगे तो कितने समय में काम खत्म होगा? The same money is sufficient to pay the wages of both for. दोनों स-, काम करेंगे तो दोनों को पे करने के लिए सफिशिएंट होगा। दोनों मिलकर के कहेंगे वो काम कर दीजिए। सुनिए तो, जिस काम के लिए जितनी मजदूरी है, एक व्यक्ति करेगा तो एक को मिलेगा, दूसरा व्यक्ति करेगा दूसरा को मिलेगा, सब मिलके भी कीजिएगा तो उतना ही मिलेगा ना। तो हम बात करते हैं कि ए प्लस बी अगर काम करे तो 84 यूनिट्स है और ये 7 यूनिट्स पर डे। जल्दी बताइए, पर डे के हिसाब से काम करेंगे, 4 प्लस 3 यानी कि 12 डेज में ये काम खत्म होगा। जल्दी बताइए, है ना सुंदर क्वेश्चन, बढ़िया क्वेश्चन, जल्दी बताइए। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 3, देखिए क्या है। Two men undertook to do a piece of work for rupees 1400। 1400 rupees के लिए पूरा काम लिया जाता है कुल मिला के। अब उस काम में जिसकी जो हिस्सेदारी हो, the first man alone can do this work in 7 days while the second man alone can do this work in 8 days. दोनों का रेट अलग-अलग है, तो यूनिट्स क्या होंगे, Work क्या होंगे, इनवर्स होंगे। जल्दी बताइए, अगर हम बोलते हैं अच्छा, if working together they complete this work in 3 days with the help of a boy, ये दोनों मिलकर काम खत्म नहीं करते हैं, बल्कि एक लड़के का सहारा भी लेते हैं और तब तीन दिन में ये काम खत्म होता है। सबसे पहली बात है, सुनिए, ये टू मेन है ना, तो ए एंड बी ये टू मेन है। ए कर सकता है Work सेवन डेज में और बी कर सकता है एट डेज में, ठीक है। हम मान लेते हैं कि ये ये टाइम का रेट का रेशियो हुआ, रेट मतलब टाइम सेवन डेज एट डेज और बच्चे के साथ मिल करके, यानी A plus B plus C, C क्या है, चाइल्ड, ये तीनों मिलकर के थ्री डेज ये लिखा हुआ है, ठीक है। तो हम टोटल Work को डिफाइन करते हैं। टोटल Work इसका एलसीएम लेते हैं, यानी seven into eight into three, इसका मतलब 168 यूनिट्स। ये कहां से आया, एलसीएम ऑफ सेवन एट। अब इससे ये डिफाइन हो गया, जरा देखिए कि इसका रेट क्या हुआ। सेवन डेज में पूरा Work कर सकता है, सेवन हटा दीजिए, twenty four units per day. B का रेट क्या हुआ, एट हटा हटा दीजिए, ट्वेंटी वन यूनिट्स पर डे, और ये थ्री हटा दीजिए तो फिफ्टी सिक्स यूनिट्स पर डे, तीनों मिलके करते हैं। तो इससे ये भी पता चलता है कि जो सी का रेट है वो क्या है, fifty six minus forty five, that means कि इलेवन यूनिट्स पर डे। जल्दी बताइए, हमने तीनों के रेट्स निकाल लिए, टू मेन ए और बी एक दिन में कितना काम कर सकते हैं और सी जो बच्चा है वो एक दिन में कितना काम कर सकता है, अगर समान समय तक काम करें, क्योंकि इसमें लिखा हुआ है कि तीन दिनों में सभी मिलकर के काम खत्म कर देते हैं, थ्री डेज सबके लिए कांस्टेंट है, तीन डे तीन दिनों में जिनको जो रेशियो में मिलेगा एक दिन में भी वही मिलेगा, यानी यही रेशियो हुआ। यानी अगर हम बात करें ये ए है, बी है और सी है, तो Wages जो मिलेंगे उनका रेशियो भी यही होगा, ये twenty four is to twenty one is to eleven, यही रेशियो होगा। यानी कि अगर हम यहाँ पर टोटल की बात करें, ठीक है, क्योंकि वहां जो एक्चुअल है वो तीन दिनों का है, उसकी हमें जरूरत नहीं है, तब 168 होता है। ये टोटल कितना है, ये 56 units, that is equivalent to rupees fourteen hundred. जल्दी बोलिए <laughs> टोटल।
अब उसके बाद पूछा है इसमें कि उनका अलग-अलग हिस्सा बताइए क्या होगा 1400 में। तो देखिए ये 25 टाइम्स कटेगा, 7 से 200 और 8 से 25, तो इसका मतलब ये हुआ कि ये, ये और ये, ये कितना होगा रुपीज 600, ये कितना होगा 525, ये कितना होगा रुपीज 275। एक 25, चार 25 का मतलब 100 इंटू 6, चार का मतलब 100 इंटू 5, 500 प्लस 25, और ये 3 होने से, ये 12 होने से 300 होता तो 275। बोलिए क्लियर, समझ में आया? ठीक है, ओके, आगे बढ़े। 600, 525 एंड 275। अगला सवाल question number 4, A, B and C together earn rupees 300 per day, while A and C together earn rupees 188 and B and C together earn rupees 152. The daily wage of C is. देखिए इसको कैसे बनाएंगे। यहां लिखा हुआ है कि A plus B plus C, इसका जो डेली वेज है रुपीज 300 पर डे, ठीक है, वेज। इसके बाद है A plus C, A plus C है रुपीज 188 पर डे। फिर है B plus C rupees 152 per day. तो हम लोग इसको ऐड कर दें A plus B plus C plus C, इन दोनों को ऐड कर दें तो 12 इसको दे दीजिए, टू वन थ्री हंड्रेड फोर्टी, देखिए रुपीज 340 पर डे। तो सी का रेट क्या हुआ जरा बताइए, सी का रेट क्या हुआ? A plus B plus C plus C है और इतना है, तो सी का जो रेट हुआ वो rupees 340 per day minus rupees 300 per day, यानी रुपीज 40 पर डे, ये सी का रेट हुआ। बोलिए ये तो क्लियर है, आगे बढ़े अगला सवाल।
Question number 5, A, B and C are employed to do a piece of work for rupees 529। कुल मिलाकर के इतने पैसे के लिए ये काम लिया गया। A and B together are supposed to do 19 by 23 of the work and B and C 8 by 23 of the work. सुनिए सुनिए सुनिए, मैं बताता हूँ। सबसे पहली बात है कि हम A plus B plus C का मान लेते हैं 23 यूनिट्स Work मान लेते हैं, ठीक है, लेट। तो हमें दिया हुआ है कि A plus B ये क्या है, 19 बाई 23, तो ये 19 हुआ, और B plus C 8 by 23, तो 8 हुआ। मुझे बताइए कि A plus B plus C और प्लस B ऐसे लिख सकते हैं ना, 27 यूनिट्स। तो मुझे बताइए कि इसमें B का क्या हुआ, 27 माइनस 23 यानी कि 4 यूनिट्स पर डे। हमने ये माना टोटल Work, टोटल Work माना था, ठीक है। अब पूछा क्या, what amount should A be paid. मुझे बताइए कि यहाँ पर ये लिखा हुआ है कि this is equivalent to rupees 529। देखिए तो 4 मीन्स what into, ये बी का वैल्यू हुआ, फिर ए बी निकाल लेते हैं, इंटू 23। हमने कहा ठीक है, बी का वैल्यू हो गया, हमसे पूछा गया है ए, ए का क्या होगा, ए क्या होगा, ए प्लस बी 19 है, उसमें 4 हटा दीजिए तो 15 माने क्या, इंटू 23, 345, पेज 345। कहाँ कहाँ से क्या क्या आए हैं थोड़ा लिख देते हैं। ये कहाँ से आया 15, ये आया 19 माइनस 4, जल्दी बताइए, ये तो समझ में आ गया। ये वाला कहाँ से आया, 19 प्लस 8, बाकी चीजें क्लियर है, जल्दी बताइए। ये भी एक सुंदर क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए यूनिट्स रहने देते हैं, देख लीजिए। अगला सवाल question number 6, A B and C completed a work costing rupees 1800।
A worked for 6 days, B for 4 days and C for 9 days, तब तो कुछ सोचने की जरूरत ही नहीं है। If their daily wages are in the ratio of, सुनिए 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 सुनिए, शानदार सवाल है। ए बी सी, सबसे पहले कौन कितने दिन में काम खत्म कर सकता है? ये 6 डेज में, ये 4 डेज में बी और सी 9 डेज में काम खत्म कर सकता है। लेकिन जो वेजेस हैं उनका रेशियो है कि एक दिन में 5 रुपया मिलता है अगर ए को, तो 6 दिन में इतना मिलेगा, और अगर इसे 5 रुपया मिलता है तो बी को 6 रुपया मिलता है पर डे, तो 4 दिन में कितना, और ये 4 रुपया मिलता है तो 9 दिनों में कितना, 9 डेज में कितना। ये कहा जा रहा है 2 से 3 टाइम्स, 2 से 3 टाइम्स, 2 से 2, और ये कैंसिल हो जाएगा, 3 से भी कैंसिल होगा। हम लोग 6 भी कर सकते थे, डायरेक्ट कर देते हैं, 6 ही कर देते हैं, ठीक है। तो जो रेशियो आया five is to four is to six, जल्दी बताइए तो टोटल कितना हुआ? टोटल हुआ 15, and 15 is equivalent to rupees 1800। ये total, how much amount will be received by A, this means what? हम लोग निकालते 1, क्यों 15 का 1/3 है तो सीधा हम बोल देना रुपीज 600, ज़्यादा अच्छा है ना, 15 का 1/3। फिर भी चलिए ठीक है, लिखता हूँ। 15 से ये कितनी बार में होगा, 30 से कितनी बार में होगा, इससे 60 तो 120, जल्दी बोलिए, तो ये भी 120, ठीक है। एक का इसमें पूछा गया था। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 7, सुनिए। A can do a piece of work in 10 days and B in 15 days. They work for 5 days. काम खत्म नहीं किया, 10 दिनों में काम खत्म कर सकते हैं, 5 दिन में कितना, 15 दिनों में कर सकते हैं, 5 दिनों में कितना, कुल मिला के Work कितना, ये तरीका है। The rest of the work was finished by C in 2 days. फिर जो Work बचा उसको सी 2 दिनों में करता है, ऐसे कर सकते हैं। If they get rupees 1500 for the whole work, then the sum of the daily wages of B and C बताना है, कैसे बनाया जाए स्मार्ट वे में। हम लोग एक काम करते हैं, ए है और बी है, ए 10 डेज में कर सकता है और बी 15 डेज में कर सकता है। हम लोग इसका एलसीएम लेके बोल देते हैं 60 units. Let total work is equal to 60 units. हमने एलसीएम लेके बात की, ठीक है, वो 5 दिनों तक करते हैं, सब ठीक है, लेकिन फर्स्ट लाइन के आधार पर हम Work को डिफाइन कर सकते हैं, क्योंकि ए पूरे Work को 10 डेज में कर सकता है, बी पूरे Work को 15 डेज में कर सकता है। इसका मतलब ये निकला कि इसका जो रेट है 6 यूनिट्स पर डे है और इसका जो रेट है 4 यूनिट्स पर डे है, ठीक है। तो in 5 days, in 5 days A plus B कितना काम करेंगे, ये सवाल है। तो 6 प्लस 4 इंटू 5 यानी कि 50 यूनिट्स Work करेंगे। जल्दी बताइए, इसका मतलब कि सी 2 डेज में, 2 डेज में 10 यूनिट्स करेगा। जल्दी बताइए, 60 माइनस 50 यानी कि इसका रेट हुआ 5 यूनिट्स पर डे। यानी हम यहाँ लिख सकते हैं कि जो सी का यूनिट हुआ वो 5 यूनिट्स पर डे है, ये हम लोग लिख सकते हैं। और 5 यूनिट्स पर डे है तो ये 12 डेज में कर सकता है, लिख सकते हैं, जरूरी नहीं है कि हम लिखें। लेकिन मूल बात क्या है वो सुनिए। काम के अनुसार मजदूरी मिलती है। काम ए ने 5 डेज किया, बी ने 5 डेज किया, सी ने 2 डेज किया। तो, तो, तो A's 5 days work, B's 5 days work and C's 2 days work. ये रियल में हुआ, Work किसने कितना किया। तो इसका मतलब ये हुआ कि 5 डेज में ये 5 इंटू 6 यूनिट्स करता है, 5 डेज में 5 इंटू 4 यूनिट्स करता है और 2 डेज में 2 इंटू 5 डेज 5 यूनिट्स करता है। जल्दी बताइए, ये समझ में आया? यानी आप एक गौर कीजिए तो आपको क्या दिखता है।
ये, ये और ये, जल्दी बताइए। यानी कहने का मतलब three is to two is to one, यानी सिक्स टोटल हुआ, सिक्स टोटल हुआ। सिक्स का मतलब हुआ टोटल रुपीज फिफ्टीन हंड्रेड, यानी कि टू फिफ्टी। तो हमसे वहां पर बी और सी के बारे में कहा गया, तो ये होगा रुपीज टू फिफ्टी, ये होगा रुपीज फाइव हंड्रेड। पहले मुझे बताइए होगा कि नहीं होगा। लेकिन अभी इस क्वेश्चन में बहुत कुछ है, इस क्वेश्चन में बहुत कुछ है। क्या है? बी को मिलेंगे फाइव हंड्रेड रुपीज और सी को मिलेंगे टू फिफ्टी रुपीज, लेकिन हमें क्या चाहिए? रुपीज हंड्रेड पर डे का रेट मिला और इसे क्या मिला? रुपीज वन ट्वेंटी फाइव पर डे का रेट मिला। बोलिए क्लियर? देयरफॉर बी प्लस सी जो आएगा वो टू ट्वेंटी फाइव रुपीज पर डे का रेट होगा। ये पूछा था, ये जबरदस्त क्वेश्चन था, इसको एक बार देख लीजिए, क्योंकि जो मजदूरी मिलती है, वेजेज मिलते हैं, वो काम के एवज में मिलते हैं। काम कितना किया ये हमें चाहिए बाद में पर डे। बोलिए ठीक है, क्लियर। अगला सवाल question number eight, the daily wage of a worker is rupees one hundred. ठीक है, five workers can do the work in can do a work in ten days. चलिए ठीक है, एक सौ रुपये करके है, पांच मजदूर काम करेंगे, पांच सौ रुपये करके खर्च आएगा, दस दिनों में पांच हजार रुपया, यानी वो जो वर्क है पूरा का पूरा वो फाइव थाउजेंड रुपीज का है। उसके लिए कुल मजदूरी फाइव थाउजेंड रुपीज दी जाती है, है ना। If you pay rupees twenty more daily to each worker, then they agree to do 25% more work daily. If the proposed proposal is accepted, then the total amount that could be saved. भाई पहले तो फाइव थाउजेंड रुपीज लगता था, अब कितना लगता है ये सवाल है। इनिशियली टोटल जो एक्सपेंडिचर है, देखिए इनिशियली टोटल एक्सपेंडिचर, टोटल एक्सपेंडिचर कितना है?
रुपीज हंड्रेड इंटू फाइव, पांच मजदूरों के लिए, और काम चलेगा टेन डेज, यानी रुपीज फाइव थाउजेंड। तो फाइव थाउजेंड रुपीज का टोटल एक्सपेंडिचर है। नया जो चेंज आता है उसमें क्या है, न्यू रेट क्या है, न्यू रेट है hundred plus twenty, that means rupees one twenty per day देंगे। लेकिन न्यू Work, न्यू Work क्या है, देखिए न्यू Work क्या है, Work है hundred plus twenty five, that means one twenty five, समझ लीजिए वन ट्वेंटी फाइव यूनिट्स एक तरह से टोटल Work। आप इसको कर सकते हैं वन ट्वेंटी फाइव परसेंट Work बोल सकते हैं, ऐसे परसेंट Work, चलिए यूनिट ना बोलते हैं। तो न्यू टाइम क्या है, तो पहले मुझे बताइए, पहले टेन डेज लगते थे जिस काम को करने में हंड्रेड परसेंट को, तो वन ट्वेंटी फाइव परसेंट को करने में रोज वन ट्वेंटी फाइव परसेंट करेंगे, हंड्रेड परसेंट Work रोज करते थे, उसके बजाय में ज्यादा काम करेंगे, कम समय लगेगा। ये यानी कहने, कहने का मतलब पच्चीस से चार बार में, पांच से दो बार में, यानी कहने का मतलब एट डेज, यानी अब काम एट डेज में खत्म होगा। तो न्यू एक्सपेंडिचर क्या होगा, जल्दी बताइए। Expenditure is equal to rupees one twenty into five worker into eight, जल्दी बताइए, यानी कि rupees forty eight hundred. One twenty rupees per day, five worker six hundred into eight forty eight hundred. तो सेविंग क्या है, तो saving is equal to rupees five thousand minus rupees forty eight hundred is equal to rupees two hundred. जल्दी बताइए, ठीक है ना, मजा आया। और अब आज का लास्ट क्वेश्चन, शानदार क्वेश्चन देखिए। A can do a piece of work in 90 days, B in 40 days and C in 12 days. तो आगे बढ़े बिना एक काम तो कर देने का मन करता है। वो काम क्या है कि Work को डिफाइन कर लेते हैं। ए बी सी के बारे में कहा गया है, ए 90 डेज में Work कर सकता है, बी 40 डेज में Work कर सकता है और सी 12 डेज में Work कर सकता है। टोटल Work को हम पहले डिफाइन करते हैं।
टोटल Work एलसीएम लेते हैं 9 इंटू एट इंटू फाइव, यानी कि 360 यूनिट्स लें, और एक 3 भी ले लेते हैं तो अच्छा रहेगा, ठीक है। अच्छा 9, ठीक है, ठीक है, ये भी ठीक है। हमने 9 लिया, 5 लिया, 8 लिया, यस, ठीक है। 360 यूनिट्स हमने मान लिया टोटल Work. अब इसके आधार पर हम Work को डिफाइन करते हैं। इनका, इन, इनका जो है 90 डेज में करेंगे, 9 into 10, 4 units per day, B 40 यानी 9 यूनिट्स पर डे, और ये 12 है यानी 30 यूनिट्स पर डे, ये हमने निकाल लिया। अब थोड़ा सोचिए कि ये क्या है, आगे पढ़ता हूं उसके बाद बात करता हूं। देखिए जरा, तो पढ़ता हूं। They work for a day, they work for a day each in turn, that is first day A does it alone, A does it alone, second day B, and third day C, twelve, 30 units per day, ऐसे करके। After that A does it for another day, then B, then C, and, and, and. After finishing the work, they get rupees 240 total. तो किसने कितना काम किया ना? If the wages are divided in the proportion of the work done by them, ये तो understood है, then find what each will get. देखिए मैं बात करता हूँ 4 units, 9 units and 30 units, यानी हमें दिखता है कि 43 यूनिट्स 3 डेज में, ठीक है, 3 डेज में। तो 43, 43 हम इसको ऐसे नहीं लिखना चाहते। देखिए इसको थोड़ा स्मार्ट वे में लिखेंगे, 9 इंटू फोर्टी फाइव यूनिट्स ऐसे बोलेंगे। इसका फायदा ये है कि हम ये चाहते हैं कि 43 इंटू एट यूनिट्स हो जाए, ऐसा करके, तो बाकी बचेगा। देखिए इसको क्या लिख सकते हैं, 43 प्लस 2 ऐसे, 43 इंटू 9 है ना, हाँ ठीक है। देखिए और हमने किया था 45, 8 है ये, देखिए 8 है ना, तो हम इसको 43 प्लस 2 लिखते हैं, यानी 16 यूनिट्स बच गया। तो हम लोग ऐसा करते हैं कि पहले आएगा ए करेगा 4 यूनिट्स, फिर बी करेगा 9 यूनिट्स, 13 हुआ, और सी करेगा टोटल 16 है तो 3 यूनिट, यानी ये 16 यूनिट्स हुआ। अब जब हम टोटल Work की बात करेंगे तो क्या निकलेगा वो सुनिए। निकलेगा 8 into 4, 8 into 9, 8 into 30 plus 4 9 3 होता जाएगा। यानी हम बात करेंगे कि ए, बी और सी, इनका Work का 8 into 8 into 8 into, तो Work इन्होंने किया ही किस रेट से, तो 4 9 30, ये तो होगा ही। 8 into 4, 8 into 9, 8 into 30, ये तो किया ही, प्लस और भी काम हुए जो लास्ट में हुए 4 9 3 plus 4 units plus 9 units plus 3 units, यही रेशियो होगा। जल्दी बताइए, 36 यूनिट्स, इसको बोले 9 इंटू 9, इसको भी 9 इंटू 4 बोल सकते थे ऐसे, 9 इंटू 4, एक ठो आम, आठ ठो आम, नौ ठो आम। और ये वाला देखिए 8 इंटू, ठीक है, 243 बोलिए, जैसे बोलना है बोलिए, तो 243 बोलिए, ठीक है, इक्यासी तो तीन बोलिए, जो जैसे बोलना है बोलिए, इक्यासी तो तीन बोलिए, ऐसे बोलिए। कटेगा कैसे? तो कटेगा 9 9, यानी जो रेशियो आता है वो 4 है, इस टू 9 है, इस टू ट्वेंटी सेवन है, यानी जो टोटल बनता है वो कितना है, 40 है। 40 ना होकर के रुपीज 240 है। तो पूछा है सबों का बताइए, into 6 rupees 24, rupees 54, इसको क्या बोलेंगे, 120 और 42, 162 रुपीज बोलेंगे। जल्दी बोलिए, ये बोलेंगे कि नहीं? Into six into six into six into six बोलेंगे? बताइए। ये एक बेहद शानदार सवाल है। मुझे बताइए, इजी से लेके हार्ड तक तरह के क्वेश्चंस हुए कि नहीं? ये सिंगल वीडियो जो Work and Wages पर है, time and work का सहोदर भाई है, पूरी तरह से आपको समझ में आ गया कि नहीं? इस वीडियो को आप बार-बार देखिए, किसी भी और चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। Okay, all the best, bye.